है हलो फ्रेंड्स मैं सुली जोहन आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल लॉजिकल वाइन में आज हम बात करेंगे विंडो नॉटिफिकेशन के बारे में how to hide your window notification and how to show your window notification कैसे अपने notification को hide करें और जो hide है उनको show करें कुछ notification normals होते हैं कुछ system notification होते हैं जैसे यह देखिए मेरे task भाग में यह आइकोंस है जो मैं show भी कर सकता हूँ and hide भी कर सकता हूँ जिसमें कुछ icons आ रहे हैं आप देखिएंगे जिसमें Wi-Fi sound time and date हम चाहते हैं कि यह volume control यहां से हट जाए Wi-Fi की setting यहां पर हट जाए date और time आ रहा है only time आए date ना आए कुछ इस तरह की heights है या notification जिसे आप changes करना चाहते हैं तो यह कैसे करते हैं यह मैं आपको आज बताऊंगा हमारा start menu है यह start menu के साथ जो यह बार होती है इसको हम task bar बोलते हैं यह हमारी task bar है आप देख सकते हैं यह task bar है हम task bar पर राइट क्लिक करेंगे and then goes to properties left side पर यह कुछ settings खुली हैं जिसमें आप देखेंगे task bar, start menu and toolbar and then lock the task bar, auto hide the task bar and use small icons यह settings हैं इसी में नीचे की तरफ आप देखेंगे यह notification का वो है जिसे हम customize कर सकते हैं notification को आप देखेंगे इसको हम customize करने के लिए यहाँ पर एक setting है कि कैसे अपने start menu को sorry task bar notification को customize करें यहाँ पर हम customize पर click करेंगे यहाँ पर एक windows खुलेगी जिसमें हमारे icons हैं कि हमारे task bar में कौन-कौन से icons यहाँ पर हमें हमारे यहाँ पर कौन-कौन से icons हैं जैसे networks वॉल्यूम साउंड वॉल्यूम वॉल्यूम विंड़ एक्स्प्लोरर सेंटिनल सिस्टम मैगनिफायर एक यह सॉफ्टर चल रहा है बेंडी कैम आप सेटिंग भी देशते हैं इन सबके एक behaviors हैं जो यहाँ पर appears हो रहे हैं जो आप देख सकते हैं इन की windows हमें तीन तरह की settings है इसमें आप देखेंगे sorry इसमें तीन तरह की setting आप देखेंगे show icons and notification first setting यह है and then second setting is hide icons and notification and third setting is show only notification यह कुछ settings है जिसके थूँ हम अपने notification शो एन हाइड कर सकते हैं first setting में हमें icon भी शो होगा and उसके notification भी शो होगे second setting में हमारा icon हाइड हो जाएगा पर उसके notification हमें show होते रहेंगे and then sorry setting setting में हमारे icons भी hide रहेंगे and then notification भी hide रहेंगे and third settings में only show notification only notification हमें show होगे icons हमें appear नहीं होगा और इसमें कुछ notification इस तरह के हैं जो windows के system notification होते हैं जो इन settings में नहीं है आप देख सकते हैं जैसे date and time date and time आप देख सकते हैं इस block में नहीं है आप देख सकते हैं यह देखें इस block के अंदर date or time नहीं है हम यहां देखेंगे लेट साइड पर यह setting है turn system icons on और off हम यहां पर click करेंगे यहां पर कुछ settings एक नया block खुला है इसमें यह systems icons है इनके यहां right side पर कुछ behaviors है जिसने हम नौटिफिकेशन हम देखेंगे जो है clock on है volume on है network on है and action shunter off है अब हम चाहते हैं कि हमारी clock की setting के अंदर हम clock को off कर दें तो हम इसको off करेंगे and then apply sorry ok अब यहां देखेंगे कि हमारे task bug में हमारी date and time नहीं है show हो रहे हैं अब हम चाहते हैं कि केवल time आए और date नहीं आए तो अभी हम इसके setting होती है आप यहां देखेंगे की customize के अंदर turn system icons जो है इस पर click करेंगे हम यहां पर clock को again दुबारा on करेंगे and then press ok and then press ok अब यहां आप देखेंगे आपके taskbar में time and date दोनों ही appear हो रहे हैं आप देख सकते हैं पर आप चाहते हैं कि only time आए date नहीं आए तो इसके लिए एक setting है यहां पर देखेंगे taskbar की properties में आप यहां पर चेक करेंगे use small icons you can see use small icons आप यहां पर इसे check करेंगे and then press apply आप यहां पर देखेंगे कि हमारे जो taskbar का icons हैं वो small हो जाएंगे छोटे आप यह देखें icons छोटे हो गएं और हमारे taskbar में सिर्फ हमें time ही दिखाई दे रहा है डेट नहीं दिखाई दे रही है आज आपने देखा कि कैसे हमने windows के taskbar के notification अपियर या not अपियर किये या show किये height किये मुझे आशा है कि यह video आपके काम आया हो मेरे इस video को देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको यह video पसंद आया है तो please इसे subscribe करें मेरे channel को और मेरे इस video को like करें अगर आपको कोई other problem है तो मुझे लिखे या मुझे mail करें thank you friends करेंगे याँ अब्स